गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कंप्यूटर का चैप्टर नंबर तीन, यूज़ Of Computer. Computer का यूज़ कहाँ कहाँ कैसे होता है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे introductions. Computer are very useful in our day to day life. Computer जो है ये हमारी लाइफ में, हमारी ज़िंदगी में बहुत हर रोज़ हर रोज़ की लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट यूज़फुल होता है, काम की चीज़ होती है। They are use to many places. ये हमारे बहुत सारे जगह पर यूज़ होता है Computer. Computer make work easier and faster. Computer जो है ये हमारे वर्क को, हमारे काम करने को या काम करने के तरीके को या काम को आसान और बनाता है और जल्दी काम कंप्लीट करता है। आगे हम पढ़ेंगे कंप्यूटर का यूज़ कहाँ कहाँ होता है। सबसे पहला यूज़ हमारा कंप्यूटर का स्कूल में भी हमारा कंप्यूटर यूज़ होता है। स्कूल में किस प्रकार से यूज़ होता है? It is use to prepare the report card and keep records of students. इसका यूज़, कंप्यूटर का यूज़ स्कूल में किस लिए होता है? एक तो use to prepare the report card. आपके जो रिपोर्ट कार्ड होते हैं, आप क्या समरी एग्ज़ाम देते हो उसके बाद जो रिपोर्ट कार्ड तैयार होते हैं उसको प्रिपेयर करने में, और कीप रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट्स, और जितने भी क्लास स्कूल में स्टूडेंट्स होते हैं, बच्चे होते हैं, उनका रिकॉर्ड को मेंटेन करने का में कंप्यूटर यूज़ होता है। It is use in school library. Computer का यूज़ स्कूल की लाइब्रेरी में भी होता है। लाइब्रेरी में किस प्रकार होता है? लाइब्रेरी में स्कूल कंप्यूटर का यूज़ सभी जितनी भी बुक्स होगी कंप्यूटर की सॉरी लाइब्रेरी में, उन सभी का रिकॉर्ड हम कंप्यूटर में मेंटेन करते हैं, कंप्यूटर में रखते हैं। It is use to teachers to explain our lesson in an interesting way. इसको टीचर्स किस प्रकार से यूज़ होता है कंप्यूटर का स्कूल में टीचर्स के थ्रू, टीचर्स के थ्रू इस प्रकार होता है कि teachers teachers to explain our lesson. कोई भी टीचर है किसी भी सब्जेक्ट का है, वो कंप्यूटर के ज़रिए अपना लेसन, जो भी वो लेसन करवा रहा है या जो भी वो टीचर कंप्यूटर का लेसन जो भी, जो भी जिस भी सब्जेक्ट का लेसन वो करवा रहा है उसको एक्सप्लेन, यानी कि उसको आसानी से एक्सप्लेन करना, इंटरेस्टिंग वे से उसको एक्सप्लेन कर सकता है बच्चों के सामने, उसको समझा सकता है बच्चों को कंप्यूटर के ज़रिए। वहाँ भी कंप्यूटर का यूज़ होता है।